ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम विकास, विक्रम, वैशाली, विक्की या इसके अलावा जिन लोगों का नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के भी अक्षर से शुरू होता है तो उन लोगों के जीवन में 2022 में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। तो मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि V नाम वाले लोगों के जीवन में 2022 में क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके आर्थिक जीवन, आपके धन संपत्ति के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। 2022 में आपको पैसे कमाने के लिए नए-नए स्रोत, नए-नए रास्ते मिलेंगे एवं इसके अलावा आने वाले समय से पहले यदि आपका पैसा कहीं रुका हुआ था तो 2022 में आपका रुका हुआ धन आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आप में से कुछ जातक अपने पैसे को घर, जमीन, गाड़ी या गहना जेवर के ऊपर में बहुत ज़्यादा खर्च करेंगे एवं इसके अलावा आप में से जो भी जातक आने वाले समय में किसी भी काम को करने में पैसों का निवेश करना चाहते हैं तो निवेश करने से पहले उस काम के बारे में, उस चीज़ के बारे में आपको सारी बातें पता करनी चाहिए एवं सारी बातें पता करने के बाद ही पैसों का निवेश आपको करना चाहिए, क्योंकि 2022 में यदि आप धन संपत्ति के मामलों में कोई भी लापरवाही करते हैं तो आपको परेशानी का सामना अवश्य करना होगा। मित्रों, 2022 में आपके घर में कोई फंक्शन, कोई आयोजन होगा, जिस आयोजन को करने में आपका पैसा बहुत ज़्यादा खर्च होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक आने वाले समय से पहले कर्ज में थे तो 2022 में यदि आप मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं तो आपको आपके कर्ज से मुक्ति अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा की बात करें तो शिक्षा के दृष्टिकोण से भी आपका समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। 2022 में आपके घर का माहौल बहुत ज़्यादा शांत होगा एवं आपके परिवार के लोग आपके पढ़ाई लिखाई में आपका सपोर्ट, आपका सहयोग बहुत ज़्यादा करेंगे एवं अपने घर वालों के सपोर्ट के कारण 2022 में आप अपने शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा सफल होंगे। मित्रों, आप में से जो भी जातक आने वाले समय में किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेना चाहते हैं तो 2022 में इस काम को करने के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा शानदार होगा, क्योंकि 2022 में यदि आप अपने शिक्षा के क्षेत्र में मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं तो आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी छात्र लंबे समय से नौकरी की तलाश में थे तो 2022 में यदि आप नौकरी करना चाहते हैं एवं यदि आप नौकरी की तलाश करते हैं तो आपको नई नौकरी मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा होगी। मित्रों, 2022 के मध्य में यानी कि 13 अप्रैल 2022 के बाद का समय छात्रों के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा मजबूत होगा, क्योंकि इस अवधि में आपके किस्मत का द्वार, आपके भाग्य का द्वार आपके लिए अवश्य खुलेगा।
तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके वैवाहिक जीवन एवं आपके संतान पक्ष के बारे में। मित्रों, 2022 में वैवाहिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। मित्रों, 2022 से पहले यदि आपके दाम्पत्य जीवन में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या था तो 2022 में उस समस्या का अंत अवश्य होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक नव विवाहित हैं तो आने वाले समय में नव विवाहित लोगों के घर में पहले संतान की खुशी अवश्य आएगी। एवं आप में से जिन लोगों की संतान पहले से है तो 2022 में आपके संतान को उनके शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा होगी। मित्रों, यदि आपके बच्चे की उम्र शादी के योग्य है तो 2022 में उनकी शादी की संभावना बहुत ज़्यादा होगी। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, 2022 में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको राहु मंत्र का उच्चारण करना चाहिए एवं राहु ग्रह के नाम पे कुछ दान पुण्य करना चाहिए। मित्रों, यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें। धन्यवाद। जय सिया राम। राधे राधे।